नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम शुक्ला। एक बार फिर से आप देख रहे हैं amethi hub. हालांकि अमेठी की ये जो वीडियो आपके सामने आज प्रस्तुत की जा रही है, ये अमेठी ज़िले से संबंधित तो नहीं, लेकिन अमेठी नामक स्थान से ही जो है जुड़ी हुई है। ये अमेठी जो आप अभी आपने देखा या अभी आप देखने चल रहे हैं ना अभी वीडियो में, ये जो है lucknow से लगभग तीस किलोमीटर पहले पड़ जाता है, ठीक है, मेन मुख्य हाईवे पर है। और ये पीछे आप देख पा रहे हैं जो स्टैंड अमेठी का, ये अमेठी ज़िले से बिल्कुल भिन्न है। अमेठी ज़िले में से जुड़ा हुआ कोई ये वीडियो नहीं है। और ये स्थान काफ़ी अच्छा है, मुख्य हाईवे पर ही पड़ता है, जौनपुर हाईवे पर, राष्ट्रीय राजमार्ग पर, lucknow से जौनपुर वाले हाईवे पर। हमने सोचा आपको दिखाएं, एक इंटरेस्टिंग चीज़ है कि दूसरा भी अमेठी है। लोग अमेठी के नाम पर सिर्फ amethi uttar pradesh के जिले को ही मानते हैं, तीसरा जिला भी है। तो कहने का मतलब यही है कि आप लोग भी देखें, समझ लें। यहाँ पे आम की खेती बहुत बेहतर मात्रा में होती है और अंदर भी काफ़ी विस्तार है क्षेत्र का, लेकिन हम लोग वहाँ पर नहीं जा सके।
आइए चलते हैं अमेठी शहर की ओर। आम की प्रमुख वैरायटीज़ की खेती यहाँ पर होती है, जिसकी आपूर्ति देश के तमाम हिस्सों में स्थित फल मंडियों में की जाती है और यह यहाँ का मौसमी व्यापार भी है। इसके साथ ही यदि रहन सहन व मकान निर्माण शैली की बात की जाए तो यह स्थान वर्तमान मॉडर्न शैली के अनुरूप ही है। वर्तमान समय में यहाँ पर कुछ बड़े उद्योग धंधे भी देखे जा सकते हैं, जिससे यहाँ की आर्थिक स्थिति व रोजगारों की संख्या का आंकड़ा लगाया जा सकता है। यही नहीं, ऐसा प्रतीत भी होता है कि यहाँ के लोग कुछ अन्य उद्योगों को भी बढ़ावा देने में लगे हुए हैं, जिससे यहाँ की आर्थिक स्थिति व रोजगारों की संख्या में अनुकूल प्रभाव पड़ सके। तो जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही आप लोगों को बताया, विश्व प्रसिद्ध शहर अमेठी और एक राजनीतिक गढ़ के रूप में जाने जाने वाले अमेठी ज़िले के नाम का डुप्लीकेट स्थान amethi uttar pradesh में ही स्थित है और राजधानी lucknow से तकरीबन बीस किलोमीटर पहले। कंफ्यूज बिल्कुल ना होइए, ये जो वीडियो आपको दिखा रहा हूँ ये अमेठी से जुड़ा हुआ तो है, लेकिन अमेठी ज़िले से जुड़ा हुआ नहीं। आपको बताते चलें, lucknow के मोहनलालगंज के गोसाईगंज क्षेत्र के अधीनस्थ यह अमेठी आता है, जिसके विषय में मैंने अभी आपको बताया। आपको दिखा रहे हैं यहाँ की बाज़ारें जो हर प्रकार की दुकानों से लैस हैं। कहने का मतलब हर प्रकार की दुकानें यहाँ पर स्थित हैं, जो इस स्थान को और भी महत्वपूर्ण बना देते हैं तथा यहाँ की आकर्षण क्षमता में और भी चार चांद लगा देते हैं। लेकिन यहाँ की आकर्षण का विशेष केंद्र आम की खेती व उसके बाग हैं। साथ ही यहाँ के निवासी भी कर्मठी हैं, अर्थात मेहनतकश हैं, क्योंकि आम की पेड़ों की खेती करना व उनसे फल उगाकर व्यापार करना अपने आप में एक मेहनती काम है और ये सबके बस की बात नहीं। लेकिन विशेषतः यह स्थान मलिहाबाद के बाद इस इलाके में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब सिद्ध हो रहा है।
हो सकता है इस वीडियो को देखने के बाद आपके भी मन में इस अमेठी तक पहुंचने की लालसा बढ़ गई हो। तो यदि आप कभी भी इस मार्ग से lucknow की यात्रा कर रहे हैं तो यहाँ पर पहुँच सकते हैं। आपको बताना चाहते हैं कि अमेठी के ही तरह डुप्लीकेट नामों वाले और भी कई स्थान इस मार्ग पर स्थित हैं, जैसे गोसाईगंज, जैसे मिर्जापुर। यदि आप इन स्थानों की भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें। जल्दी ही हम इन स्थानों से भी जुड़ी हुई बेहतरीन वीडियोस लेकर आएंगे। इस स्थान से जुड़ी हुई एक और महत्वपूर्ण बात, यदि आप इस अमेठी के विषय में और ज़्यादा बढ़िया से जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट में लिखें, हम ज़रूर एक डिटेल वीडियो लाने का प्रयत्न करेंगे।
तुम्हारे आज के एपिसोड में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। नमस्कार, मैं हूं शिवम शुक्ला।
मैं आपके लिए ऐसी ही रोचक वीडियोज़ लाता रहता हूँ।